में 370 धारा खत्म कर दी गई है अब रक्षा मंत्री राजनात सिंग वो या सांसर जो है जब मुसे जितेन वो लगातार कह रहे हैं कि अब अगला निशाना जो है वो पियोके पे होना चाहिए पियोके भी अब जल्द भारत में शामिल हो ये वो मांग कर रहे हैं और संकेत दि भी उस दिन पोखरण में जा करके देखिए आज मैं आई हूँ हमारा संगठन परव भारती जनता पार्टी की सदस्यता के लिए और यहां मैंने सदस्यता की प्रक्षार ओपन किया और इसके बाद अब मैं अपने अगली सदस्यता के पढ़ाव पर पोचूँगी परंतु आपका जो प्रशने 370 वाला और पीयो के बाला तो इसमें मैं एक बात बता दूँ आपने संसद में हमारे माननी अद्यक्ष महोदा है और देश के ग्रह मंत्री अमित्षा जी का अगर आपने संसद में भाशन सुना होगा तो उनोंने इस पश्ट किया कि पीयो के हमारे दे अखंड भारत बन गया वो हमारे अंदर की समस्या है हमें उसको कैसे व्यवस्थित करना है उसमें कैसे नियम बना करके हमें शांती स्थापित करनी है यह उसका उदेश है वो भाग अलग नहीं है और हमारे माननी अमित्षा जी ने तो यहां तक कह दिया था कि हम उसके होने की आप सबको बहुत बहुत बढ़ाई जो अलग करने का प्रयास किया जा रहा था उसकी जो भी हम सब के मन में सभी देशबासियों के मन में जो पीड़ा थी कि हमारे देश का एक भाग कोंग्रेसियों ने जिस तरह से सब्जोते करके उस पर जो 370 लगाई थी अनुछ 370 वहां लगा करके क्या आप सेहमत है हमारे भारती रंता पार्टी के अधिकारी अखिल भारती अधिकारी है और वह जो कहेंगे वह बिल्कुल विचार करके ही कहें तो आपको क्या लगता है आप मानते हैं क्या हमारे भारत को जो भी पीड़ा पहुंचाएगा हमारे भारत को जो भी खंडित करने का प्रयाज करेगा वो निश्चित रूप से अपरादी होगा इसमें कोई शक नहीं है और कॉंग्रेस जो है वो धारा 370 का समर्तन करते नजर नहीं आ रही है कैसे देखते हैं आप इसे पूरी लीडर्शिप इस बार तो मुझे इस पष्ट है कि देश भक्त बिलकुल उनकी स्रेणी अलग हो चुकी है और देश भक्त हमारे देश में जिस तरह से उल्लास मना रहे हैं और जो रो रहे हैं वो देश भक्त तो नहीं हो सकते अनुच्छे 370 हटने पर पैती से हटने पर जो लोग प्रसंद हैं हमारे देश पर गर्व कर रहे हैं हमारे देश के नेत्रतमानी प्रधान मंत्री जी और अमित शाह जी पर गर्व कर रहे हैं वो देश भक्त हैं और ये परिभाशा इस बार सिद्ध हो गई है कौन देश के सा सब्सक्राइब करने वाले लोग ही अपने बीच में आना चाहिए और हम आए हैं और जंता ने उन लोगों को बिल्कुल नकार दिया है जो यह नहीं होना चाहिए उन्हों सब्सक्राइब करने का कोई अर्थ नहीं मानने मंत्री जी ने बहुत अच्छा जवाब दिया है वह एक बाबा भी आए थे भोपाल में कल मिर्ची बाबा आये थे पहले पर कंप्यूटर बाबा आया अब एक बाबा है देव मुरारी बापू उन्होंने कहा था कि अगर मुझे पद नहीं मिला तो मैं आत्मदा कर लूँगा अब सरकार उन्हें मनाने में लग गई है बोले पद देंगे आज गनर दे दिया यह सभी उसी समय के इलके लोग है इन्होंने जिनका उप्योग किया है जो शर्त इन्होंने उनको लिए रखी होंगी जो लोग हैं बिके हुए हैं और खरीदे हुए उनके तो यह जंजट बने ही रहेंगे अंतो अखंड भारत कीजिए बंदे मात्रम और भारत मात्रम और आँख और अजबता बंदे मात्रम और कमाषज़ उसी अंड़रा के इसे आप सब्सक्राइँ में वा जान नुद्धरल में दॉट कि मात्रम तबकार्भ गाएं जिए वीड़राद म सपर मैं बूंदीस दृट को अगरेुआ की ने नात्रम पर आकर्ष़ण के और इस बिश झाल झाल